फिल्म और टीवी की दुनिया की चकाचौंध से अट्रैक्ट होकर लोग यहाँ करियर बनाने के लिए आते हैं, लेकिन उनको इसके पीछे के काले सच का पता नहीं होता है। ग्लैमर की इस दुनिया में कास्टिंग काउच एक आम बात है और कास्टिंग काउच का शिकार केवल एक्ट्रेस ही नहीं बल्कि कई एक्टर्स भी हो चुके हैं। वहीं fahmaan Khan अब टीवी का जाना माना चेहरा बन चुके हैं और उन्हें इस मुकाम तक पहुंचने के लिए लंबे वक्त तक स्ट्रगल करना पड़ा है। और अपने स्ट्रगल के दिनों को याद करते हुए उन्होंने कहा कि एक बार एक कास्टिंग डायरेक्टर ने उन्हें बुरी तरह जकड़ लिया था और उस समय वो काफ़ी अनकंफर्टेबल सिचुएशन में थे और वो जैसे ही जाने लगे उस इंसान ने पीछे से आकर उन्हें ज़ोर से पकड़ लिया और उसने बहुत अनकंफर्टेबल तरीके से फहमान को हग किया, लेकिन फहमान ने उसे ज़ोर से धक्का दे दिया तो वो फहमान को पुलिस बुलाने की धमकी देने लगा। और तब फहमान ने उससे कहा कि पुलिस को यहाँ आने में 15 मिनट लगेंगे और अगले 15 मिनट में अगर तुमने उन्हें फिर से छुआ तो वे तुम्हारा भूत उतार देंगे। और फहमान जब साल 2014 में मुंबई आए थे तो 17 लोगों के साथ एक 2 BHK flat में रहते थे।